लक्ष्य को जब मैं पहली बार मिला तो इतना छोटा था, आज काफी बड़ा हो गया। देखिए, आपको मालूम है अब इस बार आप एकदम से सेलिब्रिटी बन गए हो।
मेरा मैचेस के टाइम तो मैं फ़ोन प्रकाश सर ने ले लिया था और बोला कि कि अभी जब तक मैचेस नहीं हो जाते तब तक फ़ोन नहीं मिलेगा।
प्रकाश सर इतने डिसिप्लिन स्ट्रिक्ट थे तो अगली बार मैं उन्हीं को भेजूंगा।
ज़रूर सर, ज़रूर।
आपके खेल को जिनको पता भी नहीं है खेल क्या है, वो भी घंटों तक देखते रहते हैं, बार बार रील देखते हैं। मैं तो कुछ जानना चाहता हूँ भैया, जो मैदान में आपने किया वो तो पूरी दुनिया ने देखा, मैदान के सिवाय क्या क्या किया वो बताइए। दुनिया के कई प्लेयरों से दोस्ती हुई होगी, बहुत कुछ जाना होगा, आपको लगा होगा यार हमारे यहाँ भी ऐसा होता तो अच्छा होता, ऐसा कुछ हुआ होगा ना? तो मैं ऐसा कुछ सुनना चाहता हूँ आप लोगों से, कौन बताएगा?
जी सर, सबसे पहले नमस्ते आपको। एंड
लक्ष्य को जब मैं पहली बार मिला तो इतना छोटा था, आज काफी बड़ा हो गया।
जैसा कि टूर्नामेंट मेरा रहा, काफ़ी लंबे लंबे मैचेस रहे वहाँ पे शुरुआत के दिन से, तो मेरा ज़्यादा करके मेरा फोकस मैचेस पे रहता था, बट ये जब भी हमें फ्री टाइम मिलता था हम लोग सबके साथ डिनर करने जाते थे और काफ़ी सारे एथलीट्स वहाँ पे मिले जिन जिनको देख के I think काफ़ी कुछ सीखा और हमने उनके साथ एक डाइनिंग रूम शेयर किया। I think वो एक बड़ी बात थी। एंड I think और जो वो वहाँ का माहौल था, I think ये मेरा सबसे पहला ओलंपिक्स था और मैं जो मैं एक्सपीरियंस किया वहाँ पे वो काफ़ी अच्छा था। जैसे कि इतने बड़े स्टेडियम में खेलना, इतना क्राउड आपको देख रहा है, तो फर्स्ट दो तीन मैचेस में थोड़ा नर्वस भी था, बट जैसे ही टूर्नामेंट चलता गया मेरा वो बेटर होता गया।
विनेश पहली ऐसी भारतीय बनी जो कुश्ती में फाइनल तक पहुंची, ये भी हमारे लिए बड़ा गर्व का विषय है। अमन ने केवल 21 साल की उम्र में मेडल जीत करके देश को बिल्कुल इतना प्रसन्न कर दिया है और अमन के जीवन के विषय में आज देश जानने लगा है तो उनको लग रहा है कि भाई व्यक्ति के जीवन की कठिनाइयों से भी इंसान अपनी यात्रा को, स्वप्न को, संकल्प को सिद्ध कर सकता है। कठिनाइयां अपने आप अपनी जगह पर रह जाती है। अमन ने करके दिखाया है।